हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। बिहार फायरमैन भर्ती 2021 सभी अभ्यर्थी ये टेस्ट को लगाइए और अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। आपके सामने क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? सिंधु घाटी सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं ये आपको बताना है। तो ये मिला है सुरकोटदा, सुरकोटदा या सुरकोटदा कुछ भी बोल सकते हैं इसके। तो पहले के आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। आपको पता होना चाहिए कि गुजरात में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? ये गुजरात में स्थित है। गुजरात के कच्छ जिले में यह महत्वपूर्ण हड़प्पा स्थल है, ठीक। और यहाँ से घोड़े के अवशेष के, अ, अ, घोड़े के जो अस्थि इसकी हड्डी के अवशेष मिले हैं। परंतु एक बात ध्यान में रखिएगा, हड़प्पा संस्कृति में घोड़े के अस्तित्व को अभी तक कोई स्वीकार नहीं किया गया है कि बड़े पैमाने पर घोड़ा पाया जाता है। लेकिन यहाँ पर अगर ऐसे क्वेश्चन ये दिया दे तो आपको ये लगा लेना है, ठीक। तो ये याद रखिएगा। और सुरकोटदा की खोज जेपी जोशी ने किया था उन्नीस सौ चौंसठ में, ये भी याद रखिएगा, ठीक। तो पहले के आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, कौन से तीन वेद संयुक्त रूप से त्रयी या वेदत्रयी कहलाते हैं? ठीक, कौन से ऐसे तीन वेद हैं जो संयुक्त रूप से त्रयी या वेद त्रयी कहलाते हैं? ये कौन से ऐसे वेद होंगे? ठीक, तो ये देखिए, ये वेद हो जाएंगे आपको ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद। सबसे अंत में जाकर अथर्ववेद का आपको निर्माण हुआ था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। सबसे प्राचीन और सबसे बड़ा वेद कौन सा है? ऋग्वेद है, ये भी ध्यान में रखिएगा। दूसरे के आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीसरा है कि निम्नलिखित में इसकी किसकी तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जाती है? मैकियावेली के द प्रिंस से किसकी तुलना की जाती है, ये आपको बताना है। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो ये भी पूछ सकता है कि द प्रिंस किसके द्वारा लिखा गया है, तो मैकियावेली के द्वारा लिखा गया है। और इसकी आपको जो कौटिल्य के अर्थशास्त्र है, इसके कौटिल्य को ही चाणक्य भी बोला जाता है, विष्णुगुप्त भी बोला जाता है। ये चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री थे। इनके द्वारा एक अर्थशास्त्र नामक बुक लिखा गया था जो कि शासन और प्रशासन और राजनीतिक पर आधारित था, ठीक। इसकी जो आपको तुलना की जाती है मैकियावेली के द प्रिंस से की जाती है, ठीक। तो आपको थ्री के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है कि बुद्ध ने निम्न में से किस स्थान पर महापरिनिर्वाण में इसकी मृत्यु प्राप्त किया था? महापरिनिर्वाण बुद्ध कहाँ हुआ था ये आपको बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर फोर के आंसर कुशीनगर। कुशीनगर में इनका महापरिनिर्वाण हुआ था, या कुशीनारा भी पहले इसे बोला जाता था, ठीक, मृत्यु हुआ था। और ये सबसे पहले इनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुआ था? ये बोध गया में हुआ था। और सबसे पहले उपदेश कहाँ दिए थे? तो ये सारनाथ, जो वाराणसी के निकट सारनाथ है, वहां पर दिए थे, ये भी ध्यान में रखिएगा। तो फोर के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव के सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत के लिए किस भाषा में किया गया? सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत के लिए किस भाषा में किया गया, ये आपको बताना है। तो इसका हो जाएगा आंसर ग्रीक। देखिए, ग्रीक के लोग अनेक भारतीय नदियों, राजाओं और शहरों को अपनी भाषा में अजीब नाम रखते थे, ठीक। वैसे उच्चारण की दृष्टि से वो अजीब उच्चारण करते थे। जैसे कि वो पाटलिपुत्र को क्या बोलते थे? पोलीबोथरा बोलते थे। पाटलिपुत्र जो है, ठीक, उस समय प्राचीन राजधानी थी राजगृह की, उसे पोलीबोथरा बोलते थे। मथुरा को मोटेरा बोलते थे, मथुरा को मोटेरा बोलते थे, <clears throat> ये भी याद रखिएगा। और बल्क को बैक्टीरिया बोलते थे। इसी बीच में आप देखिएगा कि ये आपको इंडिया को क्या, ये इंडिया किसको बोलते थे? तो भारत के लिए ये इंडिया का, क्योंकि इंडस नदी के किनारे आपको था जगह, तो इसलिए इसे इंडिया बोला जाता था उनके द्वारा, ठीक। और झेलम का नाम देखिएगा, झेलम का हाइडस्पस बोला जाता है, हाइडस्पस नाम दिया गया था झेलम का उनके द्वारा, ठीक। तो ये ग्रीक लोगों का नाम दिया हुआ है। फाइव के आंसर क्या हो जाएगा? सी।
पर देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि भारत के पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई है, भारत के पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई आपको बताना है कितना है। तो भारत के पूर्व से पश्चिम की लंबाई कितना है, इसकी ये भारत हुआ तो ऐसे पूर्व से लेकर पश्चिम, इसके अरुणाचल प्रदेश से लेकर गुजरात तक आप देखिएगा लंबाई आपको कितना है। और उत्तर से लेकर दक्षिण का भी मतलब जम्मू कश्मीर से लेकर आपको कन्याकुमारी में, इसके लद्दाख से लेकर अब तो कन्याकुमारी तक आपको देखना होगा। तो ये आराम से लगा सकते हैं आंसर इसका। देखिए पूर्व से पश्चिम की लंबाई जो है ये उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है और उत्तर से दक्षिण की ओर जो लंबाई है ये आपको कितना है, ये बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर है, ये भी ध्यान में रखिएगा। तो सिक्स के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, निम्न में से कौन सा मिलान सही नहीं है, इसमें से बताना है कौन सा मिलान सही नहीं है। ठीक, ध्यान से देखिए क्वेश्चन बताइए, निम्न में से कौन सा मिलान सही नहीं है, तो ये हो जाएगा आपको शिमला। शिमला जो है ये आपको हिमाचल प्रदेश में स्थित है, ना कि उत्तर प्रदेश में स्थित है, ध्यान रखिएगा ये मिलान नहीं सही है। बाकी कोडाई कनाल तमिलनाडु में स्थित है, माउंट आबू जो है राजस्थान में स्थित है और दार्जिलिंग क्या है पश्चिम बंगाल में स्थित है। दार्जिलिंग टी का भी आपको नाम जानते होंगे जिसे जी I tag मिला था। और माउंट आबू तो आप जानते हैं अरावली की जो चोटी है उसकी ऊंची चोटी। आगे चलते हैं गुरु शिखर वो माउंट आबू पर ही है। तो सेवन के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, ढिलिका या दिल्ली नगर की स्थापना किसने किया था? ढिलिका या दिल्ली नगर की स्थापना करने का श्रेय किसे जाता है ये आपको बताना है। तो यह जाता है तोमरों का, तोमर जो तोमर लोग थे उन्होंने ढिलिका या दिल्ली नगर की स्थापना किया थी, ये ध्यान में रखिएगा। और देखिए चंद्रबदाई की रचना पृथ्वीराज रासो में तोमर वंश के रासा, राजा जो है अनंगपाल के को बताया गया है कि ये दिल्ली के संस्थापक हैं। ठीक, ये माना जाता है कि दिल्ली के संस्थापक है, इसे याद रखिएगा। और यहाँ पर याद रखिएगा अगर पूछे आपसे कि आगरा की स्थापना किसने किया था तो सिकंदर लोदी ने किया था, ये भी ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखिए, महमूद गजनवी के सभी आक्रमण एक हज़ार ईस्वी से लेकर एक हज़ार छब्बीस ईस्वी के बीच में सर्वाधिक महत्वपूर्ण आक्रमण कौन सा था? सर्वाधिक महत्वपूर्ण आक्रमण जो इसका सत्रहवां आक्रमण में सबसे महत्वपूर्ण आक्रमण जो था ये कौन था, था? ये सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण जो हुआ था, सबसे आपको महत्वपूर्ण आक्रमण सोमनाथ मंदिर के लूट लिया गया था इसके द्वारा। ठीक, तो ये महत्वपूर्ण आक्रमण था, तो इसका आंसर हो जाएगा नाइन के आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है कि पिपली घाट दारा किस पर्वतीय भाग में स्थित है? पिपली घाट दारा किस पर्वतीय भाग में स्थित है ये आपको बताना है। तो ये अरावली में है, अरावली में है, ये अरावली पर्वतीय भाग में स्थित है पिपली, और अरावली सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी है, ये आपको पता होना चाहिए। तो दस के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है? हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा की धारणा किस संविधान से ली गई है? देखिए मैं सभी ऑप्शन दिखाता हूँ और आपको वीडियो रोक कर अपना आंसर लगाते रहना होगा और बनाते रहना होगा ये सर। ठीक, तो हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा की धारणा किस संविधान से ली गई है? तो ये लिया गया है आपको यूएसए के संविधान से। यूएसए के संविधान से न्यायिक समीक्षा की धारणा लिया गया है, न्यायिक पूर्वावलोकन की आपको धारणा लिया गया है, फंडामेंटल राइट लिया गया है, वहीं से उपराष्ट्रपति का प्रावधान भी वहीं से किया गया है। तो ये सब याद रखिएगा यूएसए के संविधान से। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर बारह देखिए कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद को डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने भारतीय संविधान का हृदय या आत्मा कहा है? तो डॉक्टर भीम भीमराव अंबेडकर जो कि ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे, ये पूछ रहा है कि किस जो अनुच्छेद है, ये पूछ रहा है कि किस अनुच्छेद को भारतीय संविधान का आत्मा कहा जाता है। तो अनुच्छेद अगर देता है तो आप आर्टिकल बत्तीस लगा दीजिए, और अगर यहाँ पर भाग देगा तो प्रस्तावना हो जाएगा, ठीक। लेकिन यहाँ अगर अनुच्छेद देगा तो डायरेक्ट आपको क्या लगाना होगा, आर्टिकल बत्तीस में है, ठीक। ये ध्यान में संवैधानिक उपचारों के अधिकार जो है, जो पांच रिट जारी किया जाता है सुप्रीम कोर्ट द्वारा, उसे ही ये हृदय या आत्मा की संज्ञा दिए थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो बारह के आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि केंद्र सरकार की किसकी सिफारिश के आधार पर भारत की समेकित निधि से राज्यों को सहायता अनुदान देती है। तो केंद्र सरकार किसकी सिफारिश के आधार पर भारत के समेकित निधि जो है उससे राज्यों को सहायता के अनुदान देती है, ये आपके सामने ऑप्शन है, बताइए। तो इसमें आपको किसके आपको तो इसमें हो जाएगा वित्त आयोग, वित्त आयोग की सिफारिश पर। अभी पंद्रहवां वित्त आयोग जो गठित किया गया था उसके अध्यक्ष एन के सिंह है, यह भी याद रखिएगा। वित्त आयोग एक संवैधानिक संस्था है, आर्टिकल दो सौ अस्सी में इसका वर्णन है। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है, किसके द्वारा चलाया जा सकता है? तो संसद के कोई भी सदन द्वारा ये इन पर महाभियोग चलाया जा सकता है, ध्यान में रखिएगा। आर्टिकल इकसठ के तहत राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है। चौदह के आंसर क्या हो जाएगा, डी। देखिए आपको लग रहा होगा कि मैं फास्ट बता रहा हूं, तो आप वीडियो रोककर आपको आंसर लगाकर फिर आंसर देख लेना होगा, ठीक, क्योंकि वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए मैं जल्दी जल्दी बताते रहता हूं, ठीक। यह कौन तय करता है कि संसद में रखे जाने वाला कोई विधेयक विशेष धन विधेयक है या नहीं? यह कौन तय करता है कि जो आपको संसद में रखे जाने वाला विधेयक है वो धन विधेयक है कि नहीं, यह कौन बताता है, ठीक। ये आपके सामने ऑप्शन है, ठीक। तो ये बताता है कौन, या लोकसभा में अगर बात करें तो लोकसभा के अध्यक्ष और विधानसभा की बात करें तो विधानसभा के अध्यक्ष बताते हैं कि ये धन विधेयक है कि नहीं, ठीक। तो पंद्रह के आंसर क्या हो जाएगा, सी। और धन विधेयक या वित्त विधेयक जो भी आपको प्रस्तुत करने से पहले किसकी अनुमति लेनी पड़ती है, तो राष्ट्रपति की अनुमति लेनी पड़ती है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। और राज्य में अगर प्रस्तुत करना है राज्य के विधानसभा में तो राज्यपाल की अनुमति लेनी पड़ती है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, महावीर स्वामी यति कब कहलाए? महावीर स्वामी जो है, ठीक, ये चौबीसवें तीर्थंकर थे जैन धर्म के, ठीक, वास्तविक तीर्थंकर के रूप में भी ये जाने जाते हैं। तो ये यति कब कहलाए थे यह बताना है, ये यति कब कहलाए थे, ये यति कहलाए घर त्यागने के बाद, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। सोलह के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि महाराष्ट्र में आर्य महिला समाज की स्थापना किसने की थी? महाराष्ट्र में आर्य महिला समाज की स्थापना किसने की थी ये आपको बताना है। तो महाराष्ट्र में आर्य महिला समाज की स्थापना पंडित रमाबाई द्वारा किया गया था, ठीक, पंडित रमाबाई। सरोजिनी नायडू ये भारत के प्रथम राज्यपाल थी, महिला राज्यपाल, ये भी ध्यान में रखिएगा। और प्रथम भारतीय ऐसी थी जो कि कांग्रेस के अध्यक्ष बनी थी, ये भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि अठारह सौ छप्पन में हिंदू विधवा विवाह कानून समाप्त सम, सम्मत बनाने में किसकी महत्वपूर्ण भूमिका हुई? देखिए कानून सम्मत बनाने में हिंदू विधवा विवाह जो है इसको महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाया था? तो ये निभाया गया था आपको ईश्वर चंद्र विद्यासागर द्वारा, ठीक। अठारह के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। हिंदू विधवा जो पुनर्विवाह था, यहाँ पर हिंदू विधवा विवाह कानून सम्मत बनाने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका ईश्वर चंद्र विद्यासागर निभाए थे। और वहीं अगर राजा राममोहन राय की बात किया जाए तो जो अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा का उन्मूलन किया गया था लॉर्ड विलियम बेंटिंक द्वारा, उसमें महत्वपूर्ण भूमिका राजा राममोहन राय ने निभाया था। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि निम्न में से किसे हिंदी या खड़ी बोली के जनक कहा जाता है? इसमें से बताना है किसे हिंदी या खड़ी बोली के जनक कहा जाता है, तो वो है अमीर खुसरो। अमीर खुसरो को हिंदी या खड़ी बोली के जनक भी बोला जाता है, ठीक, और तबला के भी जनक इन्हें बोला जाता है। तो उन्नीस के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। मुहावरा और जो लोकगीतियाँ है कहीं ना कहीं इनका ही योगदान है।
क्वेश्चन नंबर बीस है कि अष्टदिग्गज निम्न में से किस राजा से संबंधित थे? जो अष्टदिग्गज थे ये किस राजा से संबंधित है ये आपको बताना है। तो अष्टदिग्गज जो थे ये कृष्णदेव राय के जो आपको मंत्रिमंडल था उसमें थे, इसको अष्टदिग्गज बोला जाता था। ये कृष्णदेव राय के जो आपको राज था उससे संबंधित है, ये ध्यान में रखिएगा, कृष्णदेव राय। तो बीस के आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना होगा। अष्टदिग्गज इनमें से किस राजा से संबंधित है? तो कृष्णदेव राय। क्वेश्चन पूछा हुआ है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है कि भारत में अधिकतर बेरोजगारी है, भारत में अधिकतर कैसी बेरोजगारी है ये आपको बताना है। तो देखिए भारत में जो अधिकतर बेरोजगारी है, ठीक, ये संरचना के कारण होने, जो संरचना बदलता है भारत में अलग अलग जो संरचना बदलते रहता है उसके कारण संरचनात्मक बेरोजगारी है, ठीक, संरचनात्मक बेरोजगारी है, यह ध्यान में रखिएगा। जैसे जैसे अर्थव्यवस्था के यहाँ संरचना बदलता है वैसे वैसे यहाँ पर बेरोजगारी मतलब बदलती रहती है अपने रूप में, ठीक। तो इक्कीस के आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपको यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर बाईस है कि हवाला क्या है, हवाला क्या है ये आप सुने होंगे बार बार, कहीं कहीं आप देखे होंगे या सुने भी होंगे। हवाला क्या है ये आपको बताना है। तो हवाला क्या है ये देखिए, विदेशी मुद्रा का विनिमय का अवैध व्यापार को ही हवाला कहा जाता है, ठीक। विदेशी मुद्रा का विनिमय का अवैध व्यापार क्या कहलाता है? हवाला कहलाता है, ठीक। नहीं बोला जाता कि हवाला का पैसा है इसे मतलब कि सही में मतलब अच्छा पैसा में बदल को दो, या हवाला का वही पैसा होता है जो कि मतलब गलत तरीके से कमाया जाता है, ठीक। तो बाईस के आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है कि भारत के राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत है, जो भारत का राष्ट्रीय आय है इसका मुख्य स्रोत क्या है ये आपको बताना है। इसकी कहाँ से सबसे ज़्यादा आता है ये बताना है आपको। तो ये आता है सेवा क्षेत्र से, सेवा क्षेत्र से, ठीक। ये ध्यान में रखिएगा। आपको प्राथमिक या प्राथमिक, द्वितीय, तृतीय क्षेत्र आपको इकोनॉमिक के पता होगा, जिसमें प्राथमिक में कृषि आ जाता है, दूसरे में उद्योग आ जाता है, तीसरे में सेवा क्षेत्र आ जाता है। वैसे सेवा क्षेत्र से सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय आय की आपको प्राप्ति होती है भारत में, ठीक। तो तेईस के आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है कि भारत में टीन का अग्रणी उत्पादक है, जो टीन का सबसे ज़्यादा अग्रणी उत्पादक राज्य है इसमें कौन है ये आपको बताना है। तो टीन सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो ये छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ है ये जो है टीन के अग्रणी उत्पादक राज्यों में आता है, जिसका सुकमा देखिएगा, दंतेवाड़ा जिला देखिएगा, यहाँ पर टीन सबसे ज़्यादा होता है। और नक्सली हमला भी दंतेवाड़ा और सुकमा में ही फिलहाल आप सुने होंगे कि सबसे ज़्यादा वहीं होता भी है, ठीक। तो चौबीस के आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक के लेखक कौन है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है द वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक के लेखक जो है ये एडम स्मिथ है, एडम स्मिथ। आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए कि सर्वोदय योजना का प्रारूप किसके द्वारा तैयार किया गया था? जो सर्वोदय योजना है इसके प्रारूप किसके द्वारा तैयार किया गया था ये आपको बताना है। तो सर्वोदय योजना का प्रारूप किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो जयप्रकाश नारायण। संपूर्ण क्रांति के भी नारा किसने दिया था? जयप्रकाश नारायण। ये ध्यान में रखिएगा। छब्बीस का आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, सर्वोदय योजना का प्रारूप इनके द्वारा। क्वेश्चन नंबर आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है कि भूगोल के जनक किसे कहा जाता है? जो भूगोल के फादर ऑफ आपको ज्योग्राफी किसे कहा जाता है, भूगोल के जनक किसे कहा जाता है, आपके सामने ऑप्शन है। तो भूगोल के जनक जो कहा जाता है ये किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है हिकेटियस। हिकेटियस को भूगोल के जनक कहा जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। इसके आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। चलिए कुछ जनक से रिलेटेड मैं क्वेश्चन आपको करा देता हूँ। जैसे भूगोल के जनक हिकेटियस को कहा जाता है, वर्तमान भूगोल के जनक अलेक्जेंडर वान हम्बोल्ट को कहा जाता है वर्तमान भूगोल के जनक। व्यवस्थित भूगोल के जनक एरेटोस्थनीस को कहा जाता है, व्यवस्थित भूगोल के जनक, ठीक। ज्योग्राफिका शब्द का प्रथम प्रस्तावक किसने था? तो ये भी आपको एरेटोस्थनीस था, ज्योग्राफिका, ठीक।
भौतिक भूगोल के जनक किसे बोला जाता है? तो पोलीडोनियन डोनियम को बोला जाता है, ये भी ध्यान में रखिएगा, भौतिक भूगोल के जनक। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है कि निम्नलिखित में से किसे प्राथमिक चट्टान की श्रेणी में रखा जाता है? किसे प्राथमिक चट्टान की श्रेणी में रखा जाता है? ये आपके सामने ऑप्शन है। निम्नलिखित में किसे प्राथमिक चट्टान की श्रेणी में रखा जाता है? तो ये अग्नि जो चट्टान है, जो कि शुरू शुरू आपको ज्वालामुखी क्रिया द्वारा ही निकलता है अग्नि चट्टान, फिर वो आपको जमा उमा हो जाता है, ठीक। तो तीन प्रकार के चट्टान होते हैं, अग्नि होते हैं, अवसादी होते हैं और क्यांतरित होते हैं। क्यांतरित वही होते हैं जो अवसादी या आपको अग्नि चट्टान का रूप बदल देता है, ठीक। और अवसादी वो होते हैं जो कि अग्नि चट्टान है या आपको कोई भी चट्टान है वो टूट फूट कर एक जगह जमा हो जाता है, अवसाद के रूप में अवसादी चट्टान हो जाता है, ठीक। तो ये सब याद रखिएगा, अग्नि चट्टान क्या है, एक प्राथमिक चट्टान है, ठीक। तो अट्ठाईस के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखिए उनतीस, देखिए कि लदांग चलवासी कृषि किस क्षेत्र से संबंधित है? जो लदांग चलवासी आपको कृषि किया जाता है ये किस क्षेत्र से संबंधित है ये आपको बताना है। तो ये मलेशिया से संबंधित है, मलेशिया से, ठीक। ये क्या पर, देखिए लदांग जो है ये एक प्रकार का स्थानांतरणीय कृषि है, इसकी जैसे झूम कृषि नहीं होता, एक स्थान पर कीजिए दूसरे स्थान पर फिर चले जाइए, उसका उर्वरकता खत्म हो जाता है। तो, तो वैसे ही एक आदिम प्रकार की कृषि है जो कि मानव द्वारा अदर पूर्ति के लिए, इसकी अनाज पूर्ति के लिए ये किया जाता है, अनाज उगाने के लिए किया जाता है, और इसे इंडोनेशिया और मलेशिया में लदांग के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर आपको क्या हो जाएगा, मलेशिया हो जाएगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग, ठीक। तो उनतीस के आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। जैसे कि हमारे भारत में ही पूर्वी आपको देखिएगा, पूर्वी भारत में जो राज्य है असम उसम हुआ, मेघालय हुआ, वहाँ पर आप देखिएगा तो एक कृषि किया जाता है स्थानांतरणीय कृषि, ठीक। ये आपको एक स्थान पर कर दूसरे स्थान पर चला जाता है, ठीक, ये आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर तीस है कि निम्नलिखित में कौन से विश्व की सबसे बड़ी झील है? इसमें बताना है कि निम्नलिखित में कौन से विश्व की सबसे बड़ी झील है। आपसे यह क्वेश्चन पूछ सकता है कि विश्व की सबसे बड़ी झील या विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील, दोनों का आंसर क्या हो जाएगा, कैस्पियन सागर। कैस्पियन सागर आपको विश्व की सबसे बड़ी झील है, ये याद रखिएगा। और ये आपको मध्य एशिया में स्थित है और ये खारे पानी की झील है, इसकी आपको सागर है तो खारा पानी होगा ही, और ये एक प्रकार का झील है, इसके चारों ओर स्थल से घिरा हुआ है, इसलिए ये झील है। और मीठे पानी के विश्व की सबसे बड़ी झील आपको कौन हो जाएगा, सुपीरियर झील हो जाएगा, सुपीरियर झील हो जाएगा, ये भी याद रखिएगा। आगे चलते हैं तो तेईस का आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है कि सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? सौर प्रणाली की खोज किसने की थी आपको बताना है। आपके सामने ऑप्शन देखिए ये सब है। सौर प्रणाली की खोज किसने की थी आपके सामने बताना है। तो सौर सौर प्रणाली की खोज जो किया गया था ये किसके द्वारा किया गया था ये आपको बताना है, ठीक। तो ये किया गया था सौर सौर प्रणाली की खोज जो किया गया था ये किसके द्वारा किया गया था, तो ये किया गया था कोपरनिकस द्वारा। इसका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आराम से आप लगा लीजिएगा डी। जेल बेड वाला टेलीविजन की खोज किया गया था, ये भी ध्यान में रखिएगा। कोपरनिकस नहीं बताया था कि सूरज जो है ये आपको पहले लोग बताते कि पृथ्वी केंद्र है और सूरज उसके चारों तरफ चक्कर लगा रहा है, ठीक। लेकिन इसके बाद क्या हुआ कि ये कोपरनिकस ने बताया कि सौर प्रणाली की खोज कर कर बताया कि सूरज केंद्र में है और चारों तरफ उसके ग्रह चक्कर लगाते हैं, ठीक। ये सब याद रखिएगा। तो इकतीस के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि वायुमंडल में सर्वाधिक कौन सी गैस मिलती है? जो हमारा पृथ्वी का वायुमंडल है उसमें सर्वाधिक कौन सी गैस मिलती है ये आपको बताना है। वायुमंडल में सर्वाधिक कौन सी गैस मिलती है, तो ये मिलती है नाइट्रोजन, अठहत्तर परसेंट के करीब नाइट्रोजन मिलता है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बत्तीस के आंसर ए हो जाएगा। चलिए मैं बता देता हूँ कौन कौन गैस मिलता है। यहाँ देखिए पृथ्वी के चारों ओर घिरे वायु के विस्तृत फैलाव को वायुमंडल कहते हैं। आयतन के अनुसार वायुमंडल में विभिन्न गैसों का मिश्रण है। नाइट्रोजन अठहत्तर पॉइंट जीरो सेवन परसेंट, ऑक्सीजन उसके बाद आपको मिलता है बीस पॉइंट तिरानवे परसेंट और कार्बन डाइऑक्साइड जो कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी है, इसका भी परसेंटेज याद रख लीजिएगा जीरो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट है। और आर्गन अक्रिय गैस में सबसे ज़्यादा आपको आर्गन मिलता है जो कि जीरो पॉइंट नाइन थ्री परसेंट होता है। ठीक, क्वेश्चन नंबर तीसरा है, माफ कीजिएगा, क्वेश्चन नंबर तैंतीस है कि दाफला और सियम्पो जनजाति किस प्रदेश में पाई जाती है? दाफला और सियम्पो जो जनजाति है ये किस प्रदेश में पाई जाती है? तो वहाँ के मूल जनजाति है, ये कहाँ के मूल जनजाति है? तो भारत के सबसे पूर्वी राज्य कौन सा है आप समझ गए होंगे, जहाँ के आपको जो रेशियो घनत्व में इसकी पॉपुलेशन रेशियो भी आप कह सकते हैं या पॉपुलेशन डेंसिटी बोल सकते हैं, वो सबसे कम है, तो ये अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। ठीक, ये ध्यान में रखिएगा, यहाँ पर आपको कौन से दफला और सियम्पो जनजाति मिलता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है कि वह राज्य जहाँ सुल्तानपुर पक्षी विहार स्थित है, वह राज्य कौन सा है जहाँ पर सुल्तानपुर पक्षी विहार स्थित है, यह बताना है आपको। तो वह राज्य कौन सा है जहाँ पर सुल्तानपुर, तो ये आपको स्थित है, आपको ये बताना है। तो ये आपको कहाँ पर स्थित है? ये गुड़गांव में स्थित है। ये जगह यहाँ पर राज्य नहीं, ये जगह हो जाएगा, जगह में इसे गुड़गांव आपको हरियाणा में पड़ जाएगा। ठीक, तो ये गुड़गांव में स्थित है सुल्तानपुर पक्षी विहार। ठीक, सुल्तानपुर देखिए, सुल्तानपुर इसका पहले पार्क था, ये नेशनल पार्क जो है गुड़गांव में स्थित है। और सुल्तानपुर जो है उन्नीस सौ बहत्तर में इसे वाटर वर्ल्ड रिजर्व के रूप में घोषित किया गया और इसे सलीम अली पक्षी विहार के नाम से भी जाना जाता है। कौन से? सलीम अली पक्षी विहार के नाम से भी जाना जाता है। 1989 में नेशनल पार्क इसे बनाया गया था और यह केवल पक्षी के लिए विहार ही था। ठीक, यहाँ पर साइबेरियन सारस भी मिलता है, देखिएगा बड़े स्तर पर प्रसिद्ध है ये इसके लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा गुड़गांव, चौंतीस का आंसर डी हो जाएगा। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखिए कि निम्न में निम्नलिखित में से कौन सा विश्व के सबसे बड़ा मरुस्थल है, ये बताना है विश्व के सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है। निम्नलिखित में कौन विश्व के सबसे बड़ा मरुस्थल है? तो आपको पता है कि विश्व में सबसे बड़ा मरुस्थल जो है ये आपको दक्षिण अफ्रीका में, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में मिलेगा। ठीक, ये आपको सहारा हो जाएगा, सहारा मरुस्थल। और भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल जो हो जाएगा ये राजस्थान वाले क्षेत्र में मिलेगा, जो कि थार मरुस्थल है। ठीक, तो इसका भी आंसर याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछेगा तो। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है कि भारत के नियंत्रक तथा महालेखक परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है, जिसे कैग बोला जाता है। कैग आपको सी ए जी, ये पूछ रहा है कि नियंत्रक और महालेखक परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है आपको भारत में। ठीक, ये भी एक संवैधानिक बॉडी है और इसकी जो नियुक्ति किया जाता है ये राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। ज़्यादातर देखिएगा जो भी संवैधानिक संस्था है उसके प्रमुख या उसके सदस्यों की नियुक्ति आपको राष्ट्रपति द्वारा ही किया जाता है केंद्र स्तर पर। ठीक, तो छत्तीस के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर बी हो जाएगा। राष्ट्रपति राज्यपाल की भी नियुक्ति करता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखिए कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायत संगठित करने का निर्देश देता है? ये बताना है कि कौन सा अनुच्छेद है जो कि राज्य सरकार को ग्राम पंचायत संगठित करने का अनुच्छेद देता है भारतीय संविधान का। ठीक, आपके सामने सभी आर्टिकल है, ध्यान से आर्टिकल को देखिए और फिर बताइए। ये आर्टिकल देखिएगा डीपीएसपी मिलेगा, डीपीएसपी जो हमारे है आर्टिकल में इसकी राज्य के नीति तत्व वो हमारे संविधान के भाग चार में है। भाग चार में मिस की वो आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। आपको कौन डीपीएसपी।
इसके राज्य के नेतृत्व तत्व है। अब वहाँ पर देखिएगा तो ध्यान से आप देखिएगा आर्टिकल 40, आर्टिकल 40 में ही बताया गया है ग्राम पंचायत संगठन करने का, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। तो सैंतीस का आंसर क्या हो जाएगा, सी। और आपको पता है कि इसी को ध्यान में रखते हुए सबसे पंचायती राज व्यवस्था स्टार्ट किया गया था नागौर जिला जो है राजस्थान के, वहाँ से फिर आपको आंध्र प्रदेश से फिर स्टार्ट किया गया, इसके आंध्र प्रदेश दूसरा राज्य वो था, ठीक। ये आपको नाइनटीन फिफ्टी नाइन में उस समय आपको प्रधानमंत्री हमारे जवाहरलाल नेहरू थे, उस समय आपको दो अक्टूबर नाइनटीन नाइनटी नाइनटी नाइन में आप कीजिएगा, नाइनटीन नाइनटी नाइन हो जाएगा, दो अक्टूबर नाइनटी नाइन में जब देश आज़ाद हो गया था आपको उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, तो जवाहरलाल नेहरू उस समय आपको प्रधानमंत्री थे। और वहीं दो अक्टूबर जो महात्मा गांधी की आपको जन्मतिथि होता है उसी के उपलक्ष्य में ये आपको ग्राम पंचायत का इसकी पंचायती राज व्यवस्था का गठन करते हैं, ठीक है, क्योंकि ग्राम पंचायत के बारे में आर्टिकल 40 में पहले ही दिया जा चुका था और फिर संवैधानिक दर्जा जो दिया गया आपको पंचायती राज व्यवस्था का वो तिहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा, और नगर वाला जो निगम है नगर पालिका वाले का इसको चौहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा दिया गया था। सब याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है कि कुचिपुड़ी किस राज्य के नृत्य शैली है? जो कुचिपुड़ी है ये किस राज्य की शास्त्रीय नृत्य शैली है? ये देखिए ये कुचिपुड़ी जो है ये आपको आंध्र प्रदेश के शास्त्रीय नृत्य शैली है, ठीक है, ये याद रखिएगा, सी हो जाएगा इसका। कथकली हुआ, मोहिनीअट्टम हुआ, ये सब केरल की शास्त्रीय नृत्य है। भारतनाट्यम तमिलनाडु के सबसे प्राचीन आपको शास्त्रीय नृत्य में आता है भारतनाट्यम, तो तमिलनाडु से संबंधित है। कथक, कथक और कथकली में अंतर है। कथकली आपको केरल से हो जाएगा, लेकिन वही कथक उत्तरी भारत या उत्तर प्रदेश से संबंधित है, ये भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है कि सब सब सप्तरथ मंदिर कहाँ अवस्थित है? सप्तरथ मंदिर ये बताना है कहाँ पर अवस्थित है, ये आपके सामने है सात रथ वाला मंदिर। तो ये सप्तरथ जो मंदिर है ये कहाँ पर स्थित है, ये आपके सामने ऑप्शन है, ठीक। तो ये जो मंदिर स्थित है ये आपको कहाँ पर स्थित है, सप्तरथ मंदिर कहाँ पर स्थित है, ये आपसे बात पूछ रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, उनतालीस का आंसर हो जाएगा आपको डी, उनतालीस का आंसर हो जाएगा डी, महाबलीपुरम में स्थित है। और इसके निर्माण किसने कराया था, ये सबसे पहले है कहाँ था, ये तमिलनाडु में है, ठीक। और इसके निर्माण किसने कराया था, इसके निर्माण जो किया गया था ये किया गया था नरसिंह वर्मन प्रथम द्वारा, ये भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस देखिए कि निम्नलिखित में किस खिलाड़ी को हॉकी का जादूगर कहा जाता है? हॉकी को जादूगर कहा जाता है और इनके ही जन्मतिथि पर हम लोग राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में भी मनाते हैं। ये है मेजर ध्यानचंद्र को। क्यों बोला जाता था? तो अब देखिए जब देश हमारा आज़ाद नहीं था उस समय आपको कॉलोनी था ब्रिटेन का, तो उस समय देखिएगा उन्नीस सौ अट्ठाईस में जो एम्स्टर्डम ओलंपिक हुए थे, फिर उन्नीस सौ बत्तीस में जो लॉस एंजल्स ओलंपिक हुए थे और फिर उन्नीस सौ छत्तीस में जो बर्लिन ओलंपिक हुए थे, लगातार तीन बार ओलंपिक में गोल्ड मेडल जितवाए थे यहीं आपको मेजर ध्यानचंद्र, ठीक। और ये हॉकी से संबंधित थे, इसलिए इनके जन्मतिथि पर हम लोग खेल दिवस के रूप में मनाते हैं। इनका जन्मतिथि आपको उनतीस अगस्त को पड़ता है, तो खेल दिवस राष्ट्रीय खेल दिवस उनतीस अगस्त को ही मनाया जाता है।
टोटल 40 क्वेश्चन हमने कराया। ये 40 क्वेश्चन में आपने कितने क्वेश्चन सही किया जरूर बताइएगा। सभी प्रश्न Syllabus par adharit था। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।